कल एक ऐसा मैसेज सभी फोन्स पर आ रहा था और सभी लोग बड़े शौक हो जा रहे थे, ये कैसा मैसेज आ गया अचानक से। मेरे भी फोन पर एक ऐसा मैसेज आया था, ठीक है। जैसे आप देख सकते हो मैसेज क्या था, ये एक सैंपल टेस्टिंग मैसेज है जो कि cell broadcasting system department of telecommunication Bharat सरकार के द्वारा भेजा जा रहा है। इसको इग्नोर करिएगा, आपकी तरफ से इसमें कोई एक्शन की रिक्वायरमेंट नहीं है। ये जो मैसेज है इसको भेजा गया है pan India emergency alert system के लिए, जो कि इंप्लीमेंट किया जा रहा है एनडीएमए के द्वारा। इसका मकसद है लोगों की सेफ्टी, ताकि उनको सही समय पर अलर्ट किया जा सके emergency के दौरान। टाइम स्टैम्प भी इसमें लगा हुआ है, यही चीज हिंदी में भी थी। तो ये क्या था, इसके बारे में हम आज पूरी बात करेंगे। मैं सुष्मिता त्रिपाठी, आप सभी की जीए मेंटोर, बहुत सारा स्वागत करती हूँ आज की क्लास में Banking Wallah यूट्यूब चैनल पर। जरा समझते हैं क्या था। तो ये एक ऐसा मैसेज आया था लोगों के फोन पर और हम लोग स्टूडियो में थे, कुछ काम कर रहे थे, एकदम से बहुत जोर से आवाज आई। तो जो स्टूडियो पर्सन थे हमारे कैमरामैन, वो थोड़े चौंक कर देखने भी लगे ये कैसी आवाज है। फिर हम लोगों ने पढ़ा तो वो मैसेज मेरे भी फोन पर था, कुछ टाइम में उनके भी फोन पर आया था, यही सेम मैसेज था। लेकिन इसको देख के एक बात क्लियर हो गई थी कि हाँ ये एक टेस्टिंग मैसेज है, तो इसमें कोई प्रॉब्लम की बात नहीं है। लेकिन इसके बाद से बहुत सारे लोग ऐसे थे जो लग, लगातार ये पूछ रहे थे कि आखिर में ये है क्या, कुछ हैक तो नहीं किया जा रहा, कोई हैकर तो नहीं है जो कुछ पैन इंडिया लेवल पे हैक कर रहा है, तो नहीं, ऐसा कुछ नहीं था। इसमें बहुत क्लियर लिखा हुआ है। इसके समझने के लिए जरा हम लोग कुछ दिन पीछे चलते हैं और हम देखते हैं 20 जुलाई की बात। तो 20 जुलाई को हमारे वहां पर जो डिपार्टमेंट ऑफ टेलीकम्युनिकेशन है, इन्होंने बोला था, एक अनाउंसमेंट किया था कि ये पार्टनरशिप करने वाले हैं नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी के साथ में, ठीक है। तो ये क्या पार्टनरशिप कर रहे थे, जो हमारे वहां की डिपार्टमेंट ऑफ टेलीकम्युनिकेशन, इन्होंने कहा था कि ये अभी पार्टनरशिप करेंगे नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी के साथ और इस पार्टनरशिप से एक cell broadcasting message alert system को ले आया जाएगा। तो वही चीज कल हम सभी लोगों को देखने को मिली थी। तमाम ऐसे टेलीकॉम सर्विस प्रोवाइडर थे। अब जरूरी नहीं है ना कि केवल जियो वाले पे भेजा जाएगा, एयरटेल वाले को नहीं, नहीं, बहुत सारे ऐसे टेलीकॉम सर्विस प्रोवाइडर हैं जो कि ये अलर्ट इंडियन सिटीजन्स को डिपार्टमेंट ऑफ टेलीकम्युनिकेशन के कहे अनुसार भेजा जा रहा है, ताकि ये देखा जा सके कि जो cell broadcasting based emergency alert system है ये समय पर कैसा काम करेगी। और उसी की टेस्टिंग के लिए कल इसको भेजा गया था, ये पता चल सके कि अगर समय आता है कभी कोई emergency का तो ये काम कैसे करेगी। मुझे लगता है कि इसका जो काम करने का तरीका था बढ़िया था। अगर आप सोचो ना, इतनी जोर से बीप करके एक मैसेज आता है, आप कहीं बैठे हुए हो, नॉर्मल अगर दिन है तो आपको पता चल जाएगा कि ये कोई emergency, आप एक्शन ले सकते हो। लेकिन अगर आप सो रहे हो तो आपको कौन जगाने आएगा। कुछ समय दो तीन चार महीने पहले की बात है, मैं रात में सो रही थी, एकदम से मैं सुबह जगी जब तो अपनी सोसाइटी का ग्रुप एकदम से उस पर बहुत सारे मैसेजेस थे। मैंने क्या हुआ, मैंने सोचा क्या हुआ देख ले। जब मैंने उस पर देखा तो मैंने देखा दो बजे के लगभग रात में जो है डिस्कशन चल रही है कि यार बहुत जोरों की भूकंप आई थी। मुझे तो कोई आइडिया नहीं था, मैं तो बिल्कुल घोड़े बेचकर सो रही थी आराम से। तो मुझे बाद में पता चला कि ऐसा कुछ हुआ था। तो अगर वो इतनी जोर से बीप करता तो शायद मेरी नींद खुलती और मैं भी उस टाइम पर अगर मेरे हाथ में कुछ हो तो मैं बिल्कुल कर सकूँगी अपने बचाव में। तो वही चीज़ है कि एक अच्छी इनिशिएटिव है इनके द्वारा। और बाकी आप इधर देख सकते हो कि जो मिनिस्ट्री ऑफ कम्युनिकेशन है उन्होंने एक स्टेटमेंट में ये मेंशन किया है कि ये टेस्टिंग के लिए किया गया है और अभी हम लोग इसको टेस्टिंग कर रहे हैं। टेलीकॉम सर्विस प्रोवाइडर्स अपने अपने वहां पर जो भी यूजर्स उनको भेजेंगे और इसको बस ये देखा जाएगा कि क्या इसका काम जैसा हमने सोचा है वैसा हो रहा है, क्या ये लोगों को सही समय पर अलर्ट कर पाएगी। ठीक है, तो ये जो तकनीक है, जिस तकनीक पे ये काम किया जा रहा है, ये तकनीक जो है सी डॉट के चीफ जिनका नाम राजीव उपाध्याय, उन्होंने बताया कि ये यहाँ के लिए बाहर से ली गई है और इस पे जल्दी से जल्दी पूरा काम करने की कोशिश की जाएगी ताकि कल को कोई भी emergency आए तो हम अपने सभी नागरिक को सुरक्षित रख सकें उस emergency से। तो ये जो पूरा काम किया गया है डिपार्टमेंट ऑफ टेलीकम्युनिकेशन के द्वारा, ये किया गया है एनडीएमए के साथ मिलकर। जरा हम एनडीएमए को समझ लें। तो एनडीएमए के बारे में जरा हम बात करें, देखिएगा एनडीएमए यानी कि नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी। जैसे कि नाम पे आपको क्लियर हो रहा है, कभी भी किसी भी तरीके का डिजास्टर आता है तो उसमें पॉलिसीज, प्लानिंग क्या करना है, कैसे चीज़ों को इम्प्लीमेंट करना है, एग्जीक्यूट करना है, बचाना है, इसके लिए ये अथॉरिटी काम करती है। इसकी अध्यक्षता और कोई नहीं, हमारे प्रधानमंत्री करते हैं। तो आप समझ सकते हो कि इसका कितना बड़ा रोल होगा। तो ये जो है ये एक स्टैट्यूटरी बॉडी है जिसको बनाया गया था 27 सितंबर 2006 को और इसको डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट 2005 के तहत बनाया गया है। एशिया बहुत पहली कंट्रीज में से थी जहां पे ऐसा कोई एक्ट आया था। ये हमारे लिए अपने में बहुत बड़ी बात है। इसके अलावा एक और बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है कि यहाँ जो हमारे प्रधानमंत्री जी होते हैं वो इसके चेयरपर्सन होते हैं और इसके अलावा नौ और भी मेंबर्स होते हैं। इन्हीं नौ मेंबर्स में से एक इनके चेयर वाइस चेयरपर्सन भी होते हैं, जो आप लोगों को ध्यान रखनी होगी, एग्जाम में आए तो आप लोग आसानी से कर सको। अब आप लोग मुझे जाते जाते बस इतनी बात बता दीजिएगा कि हमारे देश में फिलहाल में वाइस प्रेसिडेंट कौन है। एक और इम्पॉर्टेंट बात जो भी लोगों सेशन में सभी को बता दूं कि अगर आप लोगों को अपने करंट अफेयर्स को स्ट्रॉन्ग करना है तो आप लोग मुझे ज्वाइन कर सकते हो मेरी daily morning 6:45 AM current affairs में। कल आप लोगों की ये क्लास सेवन ए एम है। कल हम लोग वीकली करंट अफेयर्स करने वाले हैं। जो भी पूरे हफ्ते पढ़े उसकी टेस्ट करेंगे कि हाँ क्या हमने जो पढ़ा है, because केवल पढ़ते जाना इज नॉट सॉल्यूशन. हमें पढ़ने के साथ साथ ये भी समझना होगा कि जो हमने पढ़ा है क्या याद रह रहा है, और अगर कोई इंपॉर्टेंट न्यूज़ थी जो पूरे हफ्ते में बाई चांस स्किप हुई है तो उसको हम वीकली में ऐड कर लेते हैं। तो कल सभी लोगों के लिए एक नॉलेज टेस्टिंग है, जरूर आइएगा सुबह सात बजे। डेली बेसिस पे सिक्स फोर्टी फाइव एम पे होता है, लेकिन संडे को ये सात बजे रखा गया है। आराम से आकर बढ़िया से टेस्ट देते हैं और समझते हैं कि हमने कितनी तैयारी करी है, वो कितना इंप्लीमेंट हो रहा है।
फिर मिलते हैं अपनी अगली क्लास में। अगर सेशन अच्छा लगा हो तो जरूर बताइएगा और जाते जाते जरूर बताइएगा who is the current vice president. Thank you people, जय हिंद, जय Bharat, God bless you, love you, bye.